मगरमच के आशू दोस्तों आपने इस कहावद को अक्सर सुना होगा मगर इस कहावद में मगरमच का ही जिक्र क्यों किया गया है दोस्तों मगरमच जब भी अपने शिकार को खाता है तो उस दोरान उसकी आँखों में हवा भरने लगती है जिसके कारण उसकी खुली आँखों से पानी बहने लगता है जिसका ये मतलब तो बिलकुल भी नहीं कि वो उदास है या रो रहा है इस कहावत का इस्तमल उन लोगों के लिए किया जाता है जो ये दर्शाना चाहते हैं कि वो उदास है और परिशान है मगर मच की बात होई रही है तो आपको बता दे कि उसी के जैसा दिखने वाला एक और जानवर जिसे घडियाल भी कहा जाता है दोनों ही जानवरों को लोग एक जैसा समझते हैं मगर दोनों में एक बहुत बड़ा फर्क है जो शायद आप नहीं जानते होंगे मगर मच अपनी जीव ये टंग को बाहर नहीं निकाल सकते लेकिन एलिगेटर ऐसा कर सकते हैं ये फैक्ट पसंद रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें